इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह सूजन का कारण बनने वाले कुछ रासायनिक मेसेंज के स्राव को अवरुद करके काम करता है और एरवे में मानस्पेशियों को आराम देता है। आपका डॉक्टर आपको बताएगा कि आपको अपने इनहेलर का इस्तेमाल कितनी बार करने की जरूरत है। इस दवा का असर कुछ दिनों के बाद नोटिस किया जा सकता है। लेकिन कुछ हफ्तों के बाद ही यह अपने अधिक्तम तक पहुँचेगा। इस दवा को असरदार होने के लिए इसे नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। इसलिए आप इसे लेते रहें, चाहे आपको कोई लक्षन न होूँ। इसका मतलब है कि दवा का असर हो रहा है। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपके लक्षन और भी खराब हो सकते हैं। अचानक हुई सांस लेने में परेशानी से राहत देने के लिए इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। अगर अचानक सांस उखरना शुरू हो जाती है, तो अपने बचाव इनहेलर का इस्तेमाल करें। इस दवा से लाब प्राप्ट करने के लिए आपको यह सुनिश्चित करना होगा कि आप अपनी इनहेलर तक्नीक सही रखें। अन्यथा, यह भी काम नहीं करता है। अगर आपको यह हो जाए, तो इसे लेना बन न करें बलकि अपने डॉक्टर से बात करें। आप इनमें से कुछ लक्षणों की, अपने मूह और गले को पानी से कुला और गरारा करके या अपने इनहेलर का उप्योग करने के बाद अपने दांतों को ब्रश करके रोक थाम सकते हैं। दूसरे दूरलब साइड एफेक्ट हैं, जो गंभीर हो सकते हैं। अगर आप उनके बारे में चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें। इसे लेने से पहले, अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई बीमारी है, तो आपको अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताना चाहिए ताकि वो आपको एक उचित डोस दे सके। अगर आप गर्भवती हैं, गर्भधारन की योजना बना रही हैं या स्तनपान करवा रही हैं, तो भी आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। बनलो इंगा टी जा जासी दाना भी दे गिल म्यादों प्राव जाकाच्टू